Nalanda mahavihara का उदय पांचवी शताब्दी में माना जाता है। यह विश्व की सबसे पुरानी यूनिवर्सिटीज में से एक है। प्रेजेंट डे Bihar में इसकी लोकेशन है। Nalanda संस्कृत के तीन शब्दों से मिलकर बना है, ना, अलम, दा, जिसका अर्थ होता है ना रुकने वाला ज्ञान का प्रवाह। Nalanda mahavihara की जानकारी हमें हुएन सैंग और इत्सिंग जैसे चाइनीज ट्रैवलर्स के अकाउंट से मिलती है। ह्यूएन सैंग सेवेंथ सेंचुरी में Nalanda आते हैं। वो इसकी स्थापना का श्रेय गुप्ता वंश के शासक कुमार गुप्ता वन को देते हैं। ह्यूएन सैंग लिखते हैं कि यहां दस हजार मंक्स और एक हजार पांच सौ दस टीचर्स रहते थे। मतलब ये एक रेजिडेंशियल university हुआ करती थी। Nalanda में China, Japan, Korea, Indonesia, Persia, Turkey और श्रीलंका जैसे देशों से लोग पढ़ने के लिए आते थे। यहां Buddhism के साथ-साथ astronomy, mathematics, philosophy, medicine, grammar जैसे सब्जेक्ट्स की शिक्षा भी दी जाती थी। यहां तक कि उपनिषद्स के कुछ ओरिजिनल मैन्यूस्क्रिप्ट्स भी यहां मौजूद माने जाते थे। साथ ही यहां स्टूडेंट्स को कोई फीस भी नहीं देनी होती थी। यहां पढ़ने वालों में हर्षवर्धन, वासुबंधु, धर्मपाल, नागार्जुना, पद्मसंभव और ह्यून सैंग जैसे बड़े-बड़े नाम शामिल थे। ऐसा भी माना जाता है कि ग्रेट एस्ट्रोनॉमर और मैथमेटिशियन आर्यभट्ट इस university के हेड रहे थे। ज्ञान का ये केंद्र लगभग 800 सालों तक ऐसे ही फलता फूलता रहा, लेकिन ट्वेल्फ्थ सेंचुरी में अचानक ये अतीत के अंधेरों में खो जाता है।